Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए video में। दोस्तों आज के video में हम जानने वाले हैं कि आप दोस्तों जब भी आप अपने laptop से डाटा ट्रांसफ़र करते होंगे अपने mobile में या फिर mobile से अपने laptop में डाटा ट्रांसफ़र करते होंगे तो यूएसबी केबल की मदद से दोस्तों आप करते होंगे। लेकिन दोस्तों आज हम इस mobile से जो है आपको bluetooth के जरिए laptop में डाटा ट्रांसफ़र करके दिखाएंगे। कोई भी photo video PDF इसमें अगर होगा तो हम दोस्तों अपने laptop में उसे जो है bluetooth की मदद से ले सकते हैं। कैसे करना है चलिए जानते हैं इस video में। Video को शुरुआत करते हैं दोस्तों और चलते हैं हम अपने laptop वाले स्क्रीन पे। वहाँ पे ही दोस्तों हम आपको बताएंगे कि mobile में कौन-कौन सा सेटिंग करने के बाद आपका यहाँ पे bluetooth ऑन होने के बाद जो है laptop में bluetooth ऑन करने के बाद उसमें कैसे कनेक्ट किया जाता है। तो अब हम आ चुके हैं दोस्तों अपने laptop वाले स्क्रीन पे। यहाँ पे सिंपली दोस्तों आपको करना क्या है, आपको अपना bluetooth यहाँ पे ऑन करना होगा। तो चलिए हम अपना bluetooth यहाँ पे पहले ऑन करते हैं और bluetooth में दोस्तों सारी सेटिंग जो है यहीं पे कर लेते हैं ताकि हमको mobile में सिर्फ bluetooth ऑन करके वहाँ से दोस्तों हम file transfer को ईजी कर पाएंगे। तो सिंपली यहाँ पे क्या करना है, आपको कर्सर लेके जाना है नीचे, यहाँ पे देख सकते हैं स्टार्ट का बटन है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे तो आप आ जाएंगे अपने सेटिंग में। अब सेटिंग में आने के बाद सिंपली दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं डिवाइस का ऑप्शन है, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे तो फर्स्ट नंबर पे ही आपको bluetooth का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे सिंपली दोस्तों bluetooth ऑफ है, इसको यहाँ पे क्लिक करके पहले ऑन कर देना है। जैसे ही ऑन करेंगे देख सकते हैं इस डिवाइस का जो नाम है वो यहाँ पे शो करेगा। डिवाइस का नाम दोस्तों यहाँ पे आप अच्छी तरह से देख लें, यही डिवाइस हम अपने mobile में जो है वो सर्च करेंगे उस समय आपको देखने को मिलेगा। तो अब यहाँ पे दोस्तों हमारा bluetooth तो ऑन हो चुका है, लेकिन एक सेटिंग इसमें और करना होगा जिससे आपका फाइल यहाँ पे ट्रांसफ़र होगा। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको कर्सर लेके आना है। यहाँ पे देख सकते हैं राइट साइड में कुछ ऑप्शन है, इसी ऑप्शन में से दोस्तों एक ऑप्शन मिलेगा सेंड और रिसीव फाइल बाय bluetooth. तो सिंपली इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ही यहाँ पे देख सकते हैं फिर से दो ऑप्शन मिलेगा, सेंड फाइल और रिसीव फाइल। अगर आपको किसी के पास भेजना है अपने laptop से bluetooth के द्वारा तो आप सेंड फाइल पे क्लिक करें, और अगर आप रिसीव करना है तो रिसीव फाइल पे क्लिक करें। तो हमको दोस्तों यहाँ पे रिसीव करना है तो रिसीव फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। उससे पहले दोस्तों हम इसको थोड़ा सा साइड में यहाँ पे लेके चले आते हैं। इससे क्या होगा कि हमारा यहाँ पे साइड स्क्रीन में आप mobile का स्क्रीन को भी देख पाएंगे। तो चलिए हम यहाँ पे रिसीव फाइल पे यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे वेटिंग फॉर ए कनेक्शन है कि आप कोई भी आप mobile से कोई भी डिवाइस में अगर आप bluetooth ऑन करेंगे तो वहाँ पे स्कैन जैसे ही करेंगे तो आपको ये डिवाइस का नाम जो है वो शो करेगा। तो चलिए अब हम mobile वाले स्क्रीन को यहाँ पे साइड में आपको लगा देते हैं। इसमें आप देख लेंगे कि कौन कौन सा इसमें जो सेटिंग है वो करना होगा। तो mobile के स्क्रीन में आने के बाद सिंपली दोस्तों क्या करना है, आपको सिंपली स्क्रॉल करके नीचे यहाँ पे करना है और नीचे करेंगे तो देख सकते हैं bluetooth का ऑप्शन है, तो bluetooth वाले ऑप्शन पे क्लिक करके पहले इसे ऑन कर देना है। जैसे ही ऑन करेंगे तो सिंपली दोस्तों आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा और यहीं पे देख सकते हैं डेस्कटॉप का हमारा ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ पे आप डन पे क्लिक कर दें, वरना आप चाहें तो इस पर यहाँ पे क्लिक करके रखेंगे तो भी आपको यहाँ पे डिटेल्स पे क्लिक करके यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा होगा जो कि हमारा डेस्कटॉप साइट का यहाँ पे नाम आ चुका है।
तब चलिए हम कोई एक फ़ाइल ले लेते हैं अपने गैलरी से जो हम अपने लैपटॉप में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। तो चलिए हम यहाँ से इसे बैक कर देते हैं और यहाँ पे सिंपली दोस्तों हम अपना गैलरी जो है वो ओपन कर लेते हैं। अब गैलरी ओपन करने के बाद सिंपली दोस्तों देख सकते हैं एक हमारा चैनल का लोगो है जो कि हम अपने लैपटॉप में लेना चाहते हैं। तो जैसे यहाँ पे देख सकते हैं एक जीके का हमारा एक लोगो है जो कि यहाँ पे कुछ इस प्रकार है। अब इसको हम शेयर करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पे शेयर वाला नीचे देख सकते हैं बटन है, सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं bluetooth का ऑप्शन है, तो सिंपली bluetooth वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा डेस्कटॉप साइट का जो नाम है वो यहाँ पे आ चुका है। तो यहाँ पे इस डेस्कटॉप पे नाम पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सिंपली दोस्तों देख सकते हैं अब हमारे लैपटॉप में यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो फाइल है वो आना यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। देख सकते हैं रिसीविंग लिखा हुआ है और मोबाइल के स्क्रीन में भी दोस्तों आपको दिखा देते हैं कि हमारा जो bluetooth का जो फाइल जा रहा है अभी फोटो वो यहाँ पे देख सकते हैं जाना यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है, लगभग ये कंप्लीट हो चुका है। कंप्लीट होने के बाद ही यहाँ पे देख सकते हैं ये फिनिश आ चुका है और इसमें दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इस फाइल का लोकेशन जो होगा वो यहीं पे आपको दिख जाएगा कि हमारा देख सकते हैं सी यूजर है, windows 10 और डॉक्यूमेंट्स फाइल में ये फोटो जो हमारा है वो गया है। तो यहाँ पे फिनिश वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो हम यहाँ पे फिनिश के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से इसको कट कर देते हैं। कट करने के बाद आ जाना है आपको अपना दिस पीसी में और दिस पीसी में आने के बाद सिंपली दोस्तों यहाँ पे इसको चलिए पहले बड़ा कर लेते हैं। अब बड़ा करने के बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स का जो ऑप्शन आपको दिख रहा था वहाँ पे फाइल का लोकेशन आप चाहें तो वहाँ चेंज भी कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे अपना डॉक्यूमेंट्स जो फाइल है इसको हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करते ही यहाँ पे देख सकते हैं दो फोटो है। तो हमारा जो फोटो है दोस्तों वो ये वाला है, क्योंकि हमारा उसमें यहाँ पे लगभग ये तीन एम बी का फोटो था। तो चलिए हम इसको डबल क्लिक करके ओपन भी कर लेते हैं। यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं वही फोटो हमारा यहाँ पे भी आया है जो कि हमने bluetooth के द्वारा भेजा था। तो अगर आप चाहें दोस्तों तो लैपटॉप से भी कोई फाइल को अपने मोबाइल में इसी तरह से भेज भी सकते हैं। सेम प्रोसेस इसमें भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो उम्मीद है दोस्तों इस मोबाइल से जिस तरह से हम अपने bluetooth से जो है अपने डिवाइस में अपने फोटो वीडियो पीडीएफ को देखा होगा कि कैसे उसमें हमने ट्रांसफ़र किया था, वैसे ही दोस्तों आप भी अपने मोबाइल से या फिर अपने लैपटॉप से मोबाइल में bluetooth के जरिए दोस्तों डाटा ट्रांसफ़र कोई भी कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।